गत साइं जिला मोगा में उस समय डर का महौल बन गया जब गाउं डाला के रहने वाले कॉंग्रिस ब्लॉक प्रधान और मौजूदा नमबरदार बलचिंदर सिंग बल्ली के घरा कर अग्यात लोगों ने उन्हें गोलिया मार दी जिसके बाद बलचिंदर सिंग बल्ली को मोगा के मेटी सिटी अस्पताल में घायल अवस्ता में भरती करवाया गया जहां इलाज के दोरान उनकी मौथ होगा वही घटना के सूचना मलते ही मोगा के स्सपी जे अलन चेलियन, स्पीडी अजे राज सिंग और उच्ज फुलिस सतिकारी बल्ली के घर पहुंचे और जांच शुरूली तो वही बारदात की ये घटना सीसी टीवी कैमरे में कैद हो गई है इस समंद में जांकारी देते हुए डियस पी धरमकोट वरिंदर सिंग ने बढ़ाया कि अग्यात लोगों द्वारा बल्ली पर गोलियां चलाई गी है लेकिन बाद में इस घटना सी उस समय परदा उठ गया जब गैंग्स्टर अर्श डलना ने अपनी फेस्बुक पर एक पोस्ट डाल कर बल्जंदर सिंग बल्ली के कतल कराने की जिम्मेदारी दिया तो वहीं पुलिस CCTV के अधार पर दोशियों की तलाश कर रही है और बल्जंदर सिंग बल्ली का शब पोस्ट माटम के लिए मोगा के सरकारी अस्पताल में रखवा दिया गया है वहीं मोगा मेडी सिटी अस्पताल में पहुंचे कॉंग्रिसी नेता परमपाल सिंग ने बताया कि बल्जंदर सिंग बल्ली निहाल सिंग वाला शित्र के बलॉक प्रधान है उनके घर पर दो तीन अग्यात लोग कुछ साइन करवाने के बहाने आयो और उन पर गोलियां चला दिये जिसमें से तीन गोलियां उन्हें लेकि जिसके बाद घायल वस्ता में उन्हें अस्पताल आया गया जहां पर उनकी मौत हो गई पुलिस इस मामले की जाँच कर रही है मुगल से हलचल के लिए निशीव मंचंदा की लिए बल्जेंदर से बली डाड़ा पेंड़े नमबरदार है गया ते आज जे कुई पांजबाजी के शबीक मेंट ते दो नौजवान अनपशाते आया जड़े मोटर साइकल ते सीगे पिश्टसों ने आये इसकी कार्वियान दी जा रही है